सीता विवाह माता सीता का जन्म धर्ती मैया से हुआ था इसलिए इनका एक नाम भूमिजा भी है सीता मैया का जीवन साधारण नहीं था वे बचपन से ही कई असाधारण काम करती रहती थी जिन में से एक था शिव के धनुष से खेलना जिसे कई महान महारती हिला भी नहीं सकते थी यह दिव्य धनुष इतना ज्यादा भारी था कि इसे बड़े बड़े शक्तिशाली राजा हिला भी नहीं सकते थे लेकिन नन्ही सीता इसे आसानी से उठा लिया करती थी ये द्रिश्य देख राजा जनक को एहसास हुआ कि सीता कोई साधारण कन्या नहीं है ये कोई दिव्य आत्मा है इसलिए उन्होंने बाल्यकाल में ही निश्चे कर लिया कि वे सीता का विवाह किसी साधारण मनुष्य से नहीं करेंगे लेकिन वे सीता के लिए दिव्य पुरुष को कैसे खोजें? ये सवाल उन्हें अक्सर सताता था, तब उन्हें खयाल आया कि वे स्वयमवर का आयोजन करेंगे, जिसमें ये शर्त रखी जाएगी, कि जो धनुर्धारी शिव के इस महान दिव्य धनुष पर प्रत्यंचा चड़ाएगा, वो ही सीता के योगि समझा जाएगा, शर्त के अन के उस दिव्य धनुष को हिला भी नहीं पाए, यहां तक कि इस स्वयमवर में, रावन ने भी हिस्सा लिया, और धनुष को हिला भी नहीं पाए, ये देख, राजा जनक को अत्यंत दुख हुआ, वो कहने लगे, कि क्या इस सभा में मेरी पुत्री सीता के योग्य एक भी प अने स्थान से उठे और दिव्य धनुष के पास गए, श्री राम ने धनुष को प्रणाम किया, और एक जटके में ही उसे उठा लिया, और जैसे ही उन्होंने प्रत्यंचा चढ़ाने के लिए धनुष को मोड़ा, वो तूट कर दो हिस्सों में गिर गया, इस प्रकार शर् पूलों की वर्शा करने लगे, सीता जी ने श्री राम के गले में वर्माला डाल कर उनका वरण किया, और मिथिला में उत्सव का आरंभ हुआ, लेकिन धनुष के तूटने का आभास, जैसे ही भगवान परशुराम को हुआ, वे क्रोध से भर गए, और मिथिला की उस सभाम पहुचे, उनके क्रोध से धर्ति कम्पित होने लगी, लेकिन जैसे ही श्री राम ने भगवान परशुराम के चरण स्पर्श कर उनसे क्षमा मांगी, भगवान परशुराम समझ गये कि वास्तव में राम कोई साधारन मनुष्य नहीं, अपितु भगवान विश्नों का आपकर सीता और राम को आशिर्वात दिया